तो दोस्तों आज हम एक बहुत ही खास loan के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि एसबीआई बैंक के द्वारा दिया जाता है। दोस्तों ये जो loan है ये retired person के लिए है, loan फॉर retired person. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस loan के बारे में। तो after a life time of working and raising family you deserve a good retirement period. दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि जो retired person होता है, जो ओल्ड एज पर्सन होते हैं, वो अपने ज़िंदगी भर काम करके अपने फैमिली को अपने फैमिली को खुश रखने की कोशिश करते हैं। तो उनके बुढ़ापे में उनका भी एक अच्छा रिटायरमेंट प्लान होना चाहिए, उनके लिए भी कुछ होना चाहिए, गवर्नमेंट उनके लिए भी कुछ करना चाहिए या फिर अब उनके बच्चों को उनके लिए कुछ करना चाहिए या फिर बैंक्स को उनके लिए कुछ करना चाहिए। तो दोस्तों ऐसे में दोस्तों एसबीआई बैंक एक loan का प्लान लेके आया है जो कि सिर्फ retired पर्सन्स के लिए है। दोस्तों चलिए इसके बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। This product is beneficial for senior citizens who do not have adequate income to support themselves. तो दोस्तों यह जो loan है वो उन senior citizens के लिए है जिनका इनकम बंद हो चुका है। मान लीजिए एक senior citizen है जो कि कहीं पे जॉब करते थे या फिर उनका कुछ बिजनेस था, कुछ भी था। तो ऐसा तो नहीं है कि इंसान हर टाइम एक काम करता रहे, एक पर्टिकुलर एज के बाद आपका जो फिजिकल कैपेसिटी है वो डाउन हो जाती है, वो घट जाती है, उसके बाद आप फिजिकली उतना एक्टिव नहीं रह सकते। तो उस टाइम में आपको एक इनकम सोर्स की सपोर्ट की ज़रूरत होती है। This the bank makes payment to the borrower और borrowers in case of living living spouse against mortgage of his or their residential house property. तो दोस्तों यह loan अगर आपके नाम पे कोई भी retired person है, उनके नाम पे अगर कोई ज़मीन है या फिर उनके नाम पे कोई घर है, उनके वाइफ या फिर एक लेडीज़ लेना चाहते हैं loan तो उनके हस्बैंड के नाम पे कुछ घर है या फिर वो प्रॉपर्टी है, तो आप अपने घर और प्रॉपर्टी के अगेंस्ट ये loan ले सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसके Features के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसका पहला फीचर है, क्योंकि ये senior citizen के लिए है, इसका इंटरेस्ट रेट बहुत कम है दोस्तों कंपेयर टू दूसरे loan, जैसे कि हाउस loan हो गया, कार loan हो गया, personal loan हो गया, इन सब loan का इंटरेस्ट रेट लगभग बारह पंद्रह परसेंट रहता है। इसका जो इंटरेस्ट रेट है वो बहुत कम रहता है दोस्तों। फिर loan लो प्रोसेसिंग फीस, इसका जो प्रोसेसिंग चार्ज है एसबीआई क्लेम करता है कि ये बहुत ही कम रहता है दोस्तों। फिर नो हिडन चार्जेस, इसके ऊपर बैंक कोई भी हिडन चार्जेस नहीं लगाता है। फिर नो प्री पेमेंट पेनाल्टी, इसके ऊपर अगर आप loan को टाइम से पहले क्लियर कर देते हैं तो आपको कोई पेनाल्टी वगैरह देने की ज़रूरत नहीं होता है दोस्तों। फिर इसके Eligibility के लिए बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। जैसे दोस्तों हमने पहले ही आपको बताया था कि ये जो loan है वो senior citizen के लिए है, पर senior citizen के में भी कौन-कौन से senior citizen है जिसके एलिजिबल हैं। तो पहले दोस्तों रेसिडेंशियल टाइप, जो भी senior citizen इस loan को अवेल करना चाहते हैं, इस loan को लेना चाहते हैं, उनका रेसिडेंस मस्ट बी इंडिया होना चाहिए। इंडिया के बाहर के senior citizen को ये loan नहीं मिलेगा दोस्तों।
फिर दूसरा हो गया पॉइंट हो गया दोस्तों, उनका एज कम से कम साठ साल होना चाहिए। Minimum age sixty years when single borrower. In case of joint borrowers spouse's age should be more than fifty eight years. अगर आप अपने नाम पे ये loan लेना चाहते हैं तो आपका एज कम से कम साठ साल होना चाहिए, और अगर आप अपने वाइफ के नाम पे ये loan लेना चाहते हैं तो आपकी वाइफ का एज कम से कम अट्ठावन साल होना चाहिए दोस्तों। फिर loan टेन्योर, आप कितने महीने में या फिर कितने साल में इस loan को रीपेमेंट चुकता करेंगे, इसका टाइम है दोस्तों 10 से 15 साल। मान लीजिए आप भी 2022 चल रहा है, 2022 में आप loan लिए तो 2022 से 10 या 15 साल के बाद बाद के तक ये 10-15 साल में आप ये loan को आराम से धीरे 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 अपने हिसाब से चुकता कर सकते हैं। फिर यह दोस्तों कितना अमाउंट का loan मिल सकता है, यहाँ पे कम से कम आपको तीन लाख रुपए का loan मिल सकता है दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा एक करोड़ तक का loan मिल सकता है। इसका मतलब ये नहीं है दोस्तों कि हर किसी को एक करोड़ का loan मिल जाएगा, ये बहुत सी चीज़ों पर डिपेंड करते हैं। जैसे कि आप ये जो loan ले रहे हैं उसके लिए अपने घर या फिर अपने कोई प्रॉपर्टी को गिरवी लेके के रखेंगे, तो उस प्रॉपर्टी का कितना वैल्यू है मार्केट में, और आपकी एज कितना है, आपकी आप पहले कहाँ पे काम करते थे या फिर क्या बिजनेस करते थे, ऐसे कुछ कुछ छोटे छोटे क्राइटेरिया है, उन सब के ऊपर भी डिपेंड करता है दोस्तों। फिर आ गया दोस्तों इंटरेस्ट रेट एंड फीस। इस loan के ऊपर आपको कितना इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा, कितना फीस देना पड़ेगा। इसका प्रोसेसिंग फ़ीस जैसे कि हमने बात किया था दोस्तों कम रहता है, जनरली प्रोसेसिंग फ़ीस एक से डेढ़ परसेंट का रहता है, पर इसका जीरो पॉइंट फाइव परसेंट आधा परसेंट रहता है। इसका प्रोसेसिंग फ़ीस दो हज़ार से शुरू होकर बीस हज़ार तक रहता है दोस्तों मिनिमम और मैक्सिमम। उसके बाद इसके ऊपर कुछ आपको टैक्सेस देना पड़ेंगे। फिर post section stamp duty payable for loan amount, loan agreement, stamp duty हमेशा हर किसी loan में देना पड़ता है। प्रॉपर्टी इंश्योरेंस प्रीमियम, जो आप प्रॉपर्टी ले रहे हो उसका एक इंश्योरेंस आपको कराना पड़ेगा। C R E S A I CRISI registration fees of fifty rupees plus G S T up to R S five lakh limit and R S hundred plus G S T limits above five lakh. तो आपको पचास रुपये एक C R E S A CRISI registration fees आता है, इसके ऊपर मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। इसको आप पचास रुपये देना पड़ेगा, उसके बाद जी एस टी। तो अगर आप पाँच लाख से ऊपर का loan ले रहे हो तो इसको आपको हंड्रेड रुपये प्लस जी एस टी आपको देना पड़ेगा। फिर एक है दोस्तों डॉक्यूमेंट। इस loan को लेने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होगा। पहले हो गया दोस्तों लिस्ट ऑफ पेपर्स और documents applicable to all applicants. तो पहला हो गया दोस्तों एम्प्लॉयर आईडी कार्ड। आप जहाँ पे भी जॉब करते थे या फिर बिजनेस करते थे उसका एक आईडी कार्ड होगा या कोई भी प्रूफ होगा, उसको देना पड़ेगा।
loan एप्लीकेशन, आप loan जब भी ये loan अप्लाई करोगे उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन दिया जाएगा, एप्लीकेशन का फॉर्म दिया जाएगा, उस फॉर्म को फिलअप करके उसके उसके साथ तीन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ देना चाहिए दोस्तों आपको। फिर प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, आप इसमें पान कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं, अपने ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, अपने वोटर आई कार्ड दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं दोस्तों। फिर आपका रेसिडेंस प्रूफ, यहाँ पे आप telephone bill, electro bill, water bill, gas bill, passport, driving licence, Aadhaar card, इन सब में से कोई भी एक दे सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मैंने स्लैश स्लैश दिया है, इसका मतलब ये सारा का सारा नहीं चाहिए, इनमें से कोई एक आप दे सकते हैं बैंक को। फिर आ गया दोस्तों प्रॉपर्टी पेपर्स। आप जिस भी अपने प्रॉपर्टी या फिर घर या फिर ज़मीन के अगेंस्ट में loan ले रहे हैं, loan loan लेंगे तो उसका, इसके लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिएगा। पहले तो हो गया परमिशन फॉर कंस्ट्रक्शन। आपने जहाँ मान लीजिए आपने कहीं पे घर बनाया है, क्या वो घर आपने परमिशन लेके बनाया है उसका प्रूफ, अगर ये एप्लीकेबल हुआ तो। कहीं कहीं कुछ कुछ जगह पे एप्लीकेबल, जैसे कि छोटे गांव वगैरह में, गांव तहसील वगैरह में ये इसका नहीं चाहिए, इसको इतना उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता, क्योंकि गांव वगैरह में, विलेज एरिया में उतना परमिशन लेके कोई भी घर नहीं बनाता। अगर आप मेट्रोपॉलिटन सिटी से बिलोंग कर रहे हो, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, तो इन सब में ये सब चाहिए होगा दोस्तों। फिर रजिस्टर्ड एग्रीमेंट फॉर सेल, ये सिर्फ महाराष्ट्र के लिए है तो मैं इसके बारे में उतना नहीं बात कर रहा हूँ। ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट, मान लीजिए अगर आपने कहीं पे कोई घर डायरेक्ट ख़रीदा है या फिर फ्लैट ख़रीदा है तो उसका सर्टिफिकेट। फिर अप्रूव्ड प्लान कॉपी, तो अगर जैसे कि हमने पहले ही बात किया था कि आपने अगर कहीं पे कुछ डायरेक्ट ज़मीन खरीद, घर खरीद रहे हैं तो उसका जो प्लान होगा उसका अप्रूव्ड कॉपी। फिर पेमेंट रिसिप्ट और bank statements showing all payments mode made to builder और सेलर। जैसे कि मान लिया आपने आपने एक घर खरीदा है, मान लीजिए आपने एक पंद्रह साल या बीस साल पहले कुछ घर खरीदा, एक घर खरीदा था, तो आपने उसका पेमेंट किया होगा, तो उस पेमेंट आपने जो किया है उसका दोस्तों एक आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, प्रूफ देना पड़ेगा। फिर आ गया दोस्तों अकाउंट स्टेटमेंट, तो पहले छः महीने का आपको बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट देना पड़ेगा। फिर if any previous loan from the other bank और lender then loan account statement for last year one year. Generally आपको पिछले छः महीने का आपको बैंक स्टेटमेंट देना पड़ता है दोस्तों इसमें, पर अगर आपके नाम में पहले से कोई कोई loan है तो इस केस में आपको एक साल का आपको बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट देना पड़ेगा। फिर income proofs for salaried applicant, co applicant, guarantor. आप इस loan के लिए अगर कोई गारंटर रख रहे हैं तो उनका इनकम का प्रूफ चाहिए होगा, जैसे कि उनका सैलरी स्लिप दे सकते हैं या फिर T D S return, I T return, ये सब वगैरह आप दे सकते हैं दोस्तों।
फिर income proof for non salaried co applicant और गारंटर। तो अगर आप मान लीजिए अगर आप कहीं पे आपने आप बिजनेस कर रहे थे या फिर आपका गारंटर जो है वो सैलरीड नहीं है, अगर आपका गारंटर सैलरीड है तो उनका सैलरी स्लिप होगा। अगर आपका सैलरीड, अगर आपका जो गारंटर होंगे वो बिजनेस कर रहे हैं तो उनका सैलरी स्लिप कहाँ से आएगा। तो उस केस में आप क्या करेंगे, जो जो भी बिजनेस है उसका एड्रेस, उसका आईटी रिटर्न पिछले तीन साल का, उसका बैलेंस शीट पिछले तीन साल का, बिजनेस जो लाइसेंस्ड होना चाहिए, फिर टीडीएस सर्टिफिकेट, जैसे टीडीएस सर्टिफिकेट फॉर्म सिक्सटीन कुछ भी दे सकते हैं आप, सर्टिफिकेट ऑफ क्वालिफिकेशन, ये सब आप दे सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपके पास हमने जितना भी इस video में बताया है सारा डॉक्यूमेंट सही सही है तो ये loan दोस्तों आपको आराम से इजीली मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि इस loan के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन, तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए, हम इसके ऊपर एक सेकंड पार्ट ला के आपको बता देंगे तो इस loan को कैसे अप्लाई किया जा सकता है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा video अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे channel को subscribe कीजिए, इस video को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि ये video जो है वो हेल्प दूसरों लोगों को भी, आपके दोस्त दोस्त लोगों को भी काम आ सके दोस्तों। तो आपका दिन mangalmaya ho। धन्यवाद दोस्तों।